हेलो बच्चों, आज हम दिव्यम पुस्तक से पाठ नौ उपसर्ग एवं अव्यय को पढ़ेंगे। आपके पाठ का नाम है उपसर्गः अव्ययः च, यानी उपसर्ग और अव्यय। तो हम जैसे कक्षा में पढ़ाए हैं, उपसर्ग की परिभाषा लिखवाए हैं, अव्यय की परिभाषा और कुछ महत्वपूर्ण अव्यय। आप उसको अपने पुस्तक से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर अभ्यास दिया गया हुआ है, लिखा है विकल्पेभ्य उचित पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। यदि विकल्प मतलब होता है जो ऑप्शन दिया गया है उसमें से सही पद को चुन करके रिक्त स्थान को भरना है। तो विकल्पों से उचित पद चुनकर रिक्त स्थान को पूरा कीजिए। हिंदी में लिखा हुआ है। पहला लिखा है ते सत्यम वदंती। ते मतलब वे लोग सत्य बोलते हैं। तो पहला ऑप्शन सदा, दूसरा एकदा, तीसरा तत्र, चौथा यत्र। तो सदा वे लोग हमेशा सत्य बोलते हैं, तो पहले का ऑप्शन होगा सदा। अब दूसरे में हम चलते हैं। लिखा है मंगलवारः भविष्यति, मंगलवार होगा। तो श्वः मतलब होता है आने वाला कल यानी टुमारो, ह्य मतलब यस्टरडे, बीते हुए कल को ह्य बोलते हैं। स्व माँ, स्व मतलब अपना, माँ मतलब नहीं। तो यहाँ पर सही ऑप्शन होगा श्वः, यानी आने वाले कल को टुमारो को बोलते हैं संस्कृत में श्वः। क्रोधम कुरु, क्रोधम कुरु माने क्रोध करो। तो माँ मत, शीघ्र मतलब शीघ्र, अत्र मतलब यहाँ, तत्र मतलब वहाँ। तो क्रोधम माँ कुरु, क्रोध मत करो। तो यहाँ पे माँ ऑप्शन सही है। शिशु तिष्ठति, शिशु बैठा है। बही मतलब बाहर, माँ मतलब नहीं, मत न मतलब नहीं, तत्र मतलब वहाँ। तो ये ऑप्शन तीनों सही नहीं है, न माँ सही होगा न न न तत्र। ऑप्शन बही मतलब बाहर जो है, ये ऑप्शन फोर्थ में सही है। आगे देखते हैं शशकः धावती। शशका का अर्थ होता है खरगोश, धावती मतलब दौड़ता है। तो शनैः धीरे धीरे दौड़ता है कि तीव्रम बहुत तेज दौड़ता है कि पुनः बार बार, माँ मतलब नहीं, मत। तो इसका ऑप्शन सही रहेगा तीव्रम, ख। आगे बढ़ते हैं। लिखा है रंजित पदेभ्यः उपसर्ग पदम चित्वा लिखत। जो थोड़े आपको ब्लू कलर से शब्द दिख रहे हैं उनमें से उपसर्ग चुनकर लिखना है। तो लिखा है सह अनुसरति। अब यहाँ पे जो शब्द दिया है अनुसरति में, यहाँ पर उपसर्ग कौन सा है? तो यहाँ पर उपसर्ग होगा अनु। यहाँ पे उपसर्ग होगा अनु। अनुसरति का होता है अर्थ अनुसरण करना। फिर घ सेकंड में दिया है जलम अवगच्छत। जलम अवगच्छत, यहाँ पे उपसर्ग कौन सा है? इस कल, रंगीन कलर में, रंगीन शब्द में तो अव है, यहाँ पे उपसर्ग अव है। फिर तीसरा ऑप्शन है सह अनुसरति, सह अनुस्मरति। तो यहाँ पे उपसर्ग है अनु, आप यहाँ पे अनु उपसर्ग लिखेंगे। सह आकलयति, यहाँ पे उपसर्ग है आ।
यहाँ पे आ उपसर्ग लिखेंगे। सह उत्सयते, यहाँ पे उपसर्ग जो बनेगा उत। इसको आप अपने पुस्तक में भर लीजिए। आगे बढ़ते हैं। लिखा है अधोलिखित अव्ययानाम वाक्येषु प्रयोगम कुरुत, यानी जो नीचे लिखे अव्यय का वाक्य में प्रयोग कीजिए। यदा तदा, इसके वाक्य प्रयोग कुछ इस प्रकार है, आप देख के लिखिए। तत्र मतलब वहाँ, कुत्र, अपि, अपि का अर्थ होता है भी, और शीघ्रम, शीघ्रम का अर्थ होता है जल्दी। तो ये जितने वाक्य प्रयोग लिखे हुए हैं आप उनको अपने पुस्तक में भरिए और याद कर लीजिएगा। फिर प्रश्न नंबर चार में लिखा है मंजुषायाः उचितानि अव्यय पदानि गृहीत्वा रिक्त स्थाने पूरयत। यानी जो यह मंजुषा दिया है, जो हेल्प बॉक्स दिया गया है, इससे आप अव्यय शब्द को छांट करके यहाँ पे आप लिखेंगे। तो सह चलती, तो सह चलती, तो यहाँ पे मंजूषा में जो सही शब्द रहेगा यहाँ पे आप लिखेंगे। जैसे मैंने यहाँ लिखा है वैसे आप लिखिए। अहम खेलिष्यामि, यहाँ पे अहम के साथ ये शब्द आएंगे तो आप उसको पुस्तक भरिए। त्वम पत्रम लिख, त्वम पत्रम लिख, यहाँ पे जो शब्द लिखा है आप मंजूषा से देख करके यहाँ लिखिए। पित्रा आगच्छ, पिता के साथ आओ, तो साथ के योग में सह का प्रयोग होता है, यहाँ पे सह लिख दीजिए। भवान आगमिष्यति, आप आएंगे, प्रश्नवाचक चिन्ह लगा है तो प्रश्नवाचक चिन्ह के लिए हम यहाँ मंजूषा से लिखेंगे कदा। आगे बढ़ते हैं। धातुभिः सह उपसर्गम योजित्वा पद निर्माणम कुर्वत्। जो धातुओं के साथ उपसर्ग को जोड़ करके पद निर्माण यानी शब्द का निर्माण करना है। तो उपक्री तो उपकरोति, जैसे अनुभू अनुभवति, प्रश्री प्रसरति, प्रसरति यहाँ पे होगा, अनुगम अनुगम्य, अवत्री अवतरति, विह्री निर प्लस गम, प्रणम उत्पत प्रविश। आप इसको ऐसे पुस्तक में भरेंगे। जो निर्मित शब्द है, निर्मित मतलब होता है जिससे हम इन उपसर्ग धातु से हम नए शब्द का निर्माण किए हैं। तो यहाँ पे उपसर्ग है उप, अनु, प्र, अनु, अव, वि, निर, प्र, उत, प्र। वैसे यहाँ धातु, धातु का अर्थ होता है बच्चों क्रिया, धातु का अर्थ होता है क्रिया। ऐसे जो निर्मित शब्द है आप यहाँ पे अपने पुस्तक में लिखिए। आगे बढ़ते हैं। लिखा है निम्न अव्यय पदानि तेषां विपरीतार्थक ही सह मेलयत। जो निम्न मतलब जो नीचे अव्यय पद हैं उनके विपरीतार्थक से मिलाइए। तो चलिए जो अपोजिट है, विपरीतार्थ का अर्थ होता है अपोजिट, जो अपोजिट है उनको हमें मिलाना है। तो लिखा है अधः, अधः का अर्थ होता है नीचे, तो यहाँ पे अपोजिट जो है अधा है तो इसको हम अपोजिट मिलाएँगे ऊपरी। ऊपरी का अर्थ होता है ऊपर, अधा का अर्थ होता है नीचे, ऊपरी का अर्थ होता है ऊपर। उच्च ही, उच्च ही को मिलाइए नीचे ही, उच्च मतलब ऊँचा, नीचे ही मतलब नीचा। अद्य, अद्य का अर्थ होता है आज। श्वः मतलब कल। अत्र यहाँ, तत्र वहाँ। अंतः अंदर, बही बाहर। ऐसे अपने पुस्तक में मिलान कर लीजिए। अध का ऊपरी से, उच्च ही नीचे ही, अद्य श्वः, अत्र तत्र, अंतः बहि। आप इसको भी पुस्तक में सही तरह मिलान कीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, क्रियाकलाप है, इनको कक्षा में कराया जाएगा।